हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, आज S B I P O prelims का जंग शुरू हो चुका है और पहला शिफ्ट ओवर हो चुका है। तो अब आप लोग ढूंढ रहे हैं कहीं इसका एनालाइज़र मिल जाए, यानी एनालिसिस मिल जाए कि कैसा पेपर रहा, पेपर का लेवल टफ रहा, इजी रहा या फिर मॉडरेट रहा, कैसा रहा। और जो लोग एग्ज़ाम दे के आए वो ये खोज रहे हैं कि अब सेफ अटेम्प्ट्स कितना हो सकता है, मैं मेंस के लिए प्रिपरेशन करूँ या ना करूँ। तो बहुत सारे सवाल है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप थंबनेल देख के ही समझ गए होंगे क्या है, एसबीआई अपने पुराने लेवल पर आ गया है और एसबीआई पीओ नाम ही काफ़ी है, सेल्फ गिवन एग्ज़ाम। यानी कि फ्रेंड्स, मैं खुद एग्ज़ाम दे करके आ रहा हूँ फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में, और सेफ अटेम्प्ट्स कितना रहेगा मैं इसमें बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको मालूम होगा कि एसबीआई जो है क्या हुआ था 2019 एंड 2019 में जो है अचानक कट ऑफ बढ़ गया था उसके प्रीलिम्स का, 71 चला गया था यूआर के लिए। क्यों चला गया था? क्योंकि पेपर का लेवल जो है डाउन हो गया था 2018 के कंपैरिजन में, और 2018 में शायद कट ऑफ इसका 56 था। <coughs> ठीक है, तो अभी हम इस साल कट ऑफ नहीं बता सकते हैं क्योंकि अभी केवल एक शिफ्ट ओवर हुआ है, अभी 11 शिफ्ट बचे हुए हैं। ठीक है, तो अभी लेवल अप डाउन हो सकता है, हो सकता है केवल एक ही में ऐसा रहा हो। तो अभी हम कट ऑफ पे डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन सेफ अटेम्प्ट पे अटेम्प्ट पे जरूर डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैं अगर सब्जेक्ट वाइज बात करूं तो इंग्लिश जो है, इंग्लिश नॉर्मली जैसे हर एक बैंकिंग एग्जाम्स में आता है वैसे ही था, ईजी टू मॉडरेट था, उसमें कहीं कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। उसमें लग-, लगभग सभी लोगों ने 20 टू 25 अटेम्प्ट्स कर ही लिए ईजिली, और जिनका इंग्लिश बहुत अच्छा है वो 30 फुल भी करके आए हैं। अगर मैं अपने अटेम्प्ट्स की बात करूं तो मेरा इंग्लिश में 25 अटेम्प्ट्स रहा है फ्रेंड्स। <coughs> ठीक है, और इसमें अगर एवरेज अटेम्प्ट माना जाए तो 22 टू 24 एवरेज माना जाएगा, क्योंकि इंग्लिश जो है ज़रा सा भी अपना पैटर्न चेंज नहीं किया है और बिल्कुल कह सकते हैं ईजीएस्ट तो नहीं कहेंगे बट ईजी ज़रूर कहेंगे। जिन्हें ज़रा सा भी कॉन्सेप्चुअल क्लियरेशन है कि हाँ मतलब कि इंग्लिश क्या होता है, कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, इसमें वर्ड स्वैप वगैरह बड़ा इजी पूछे जा रहे हैं फ्रेंड्स। ठीक है, वर्ड स्वैप था, एरर डिटेक्शन था, और फिर आपका मान लीजिए सेंटेंस रीअरेंजमेंट था। ठीक, तो ये सब क्वेश्चंस बहुत ईजी पूछे जा रहे हैं फ्रेंड्स, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। <coughs> और बाकी बात करें अगर हम मतलब कि आरसी वगैरह, तो आरसी मैंने चेक ही नहीं किया फ्रेंड्स, मैंने आरसी स्किप कर दिया। ठीक है, इसलिए मेरा 25 बना, आरसी के 5 क्वेश्चंस थे वही मैंने स्किप कर दिया, तो मैंने उसे चेक नहीं करने गया। हाँ, उसमें जो दो वर्ड मीनिंग थे मैंने सिमिलरिटी वो किया केवल, इसलिए 25 हो गया, अदरवाइज आरसी में केवल 5 नहीं 7 क्वेश्चन तब हुए थे। ठीक है, तो फ्रेंड्स <coughs> तो मैं यहाँ से ये कह सकता हूँ कि इंग्लिश जो है अपने नॉर्मल लेवल पे है, जैसे कि हर साल रहता है। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन अगर हम मैथ्स की बात करें, जैसा कि कई लोग पूछ रहे थे एग्जाम में सीक्वेंस कैसा रहेगा, कौन सब्जेक्ट पहले मिलेगा, कुछ लोग कह रहे SBI PO में कुछ अलग होता है क्या, तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं है। जैसा कि नॉर्मली सभी बैंकिंग एग्जाम्स में होता है वैसे यहाँ भी हुआ है और हो, हुआ है पहले भी, ठीक है। मतलब कि पहले हमको इंग्लिश मिलेगा, फिर मैथ्स मिलेगा, फिर रीजनिंग मिलेगा, इसमें सीक्वेंस में कोई चेंजिंग नहीं है। और फ्रेंड्स आज के पेपर में ये एक चीज़ देखने को मिला है, आप इजी से टफेस्ट की तरफ बढ़ते गए क्वेश्चन लेवल ऐसा देखने को मिला है। जी हाँ फ्रेंड्स बिल्कुल, इंग्लिश में भी देखें ना तो स्टार्टिंग से बहुत अच्छा लगा <coughs> और लेवल लास्ट में रखा, यानी कि आपको ज़्यादा परेशान होना नहीं पड़ा। भले पेपर का लेवल थोड़ा टफ था, मॉडरेट टू टफ था, लेकिन परेशान नहीं होना पड़ा। पेपर सेटर ने अच्छी तरह से सेट किया था, ठीक है, सबको तो एक तरह मिला नहीं होगा, तो वैसे जो भी है जिसको मिला ऐसा <coughs> उसके लिए फ़ायदा ही रहा। तो इंग्लिश थोड़ा सा मतलब कह सकते हैं कि अंडर कंट्रोल था, सभी लोग 20 22 24 तो कर ही सकते थे, ठीक है, जिनका एवरेज प्रिपरेशन है। अब अगर हम मैथ्स की बात करें फ्रेंड्स तो थोड़ा इसका लेवल अप हो गया इस बार। जैसा कि आप लोग जान रहे 2018 में लेवल काफ़ी अप हो गया था, डीआई वगैरह काफ़ी टफ कर दिया था, ठीक है, और अरिथमेटिक्स ज़्यादा कर दिया था, और फिर मान लीजिए ये अप्रोक्सीमेशन यानी स्पीड मैथ वगैरह काफ़ी कम क्वेश्चन, तो वैसे ही यहाँ भी हुआ फ्रेंड्स। और 2019 में आपको मालूम है क्या हुआ था कि लेवल बहुत डाउन कर दिया गया था, स्पीड मैथ्स ज़्यादा थे और बहुत ईजीएस्ट थे, और डीआई वगैरह भी काफ़ी ईजी थे। बट इस बार ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, आपको केवल अप्रॉक्सीमेशन के छः से आठ क्वेश्चन लगभग देखने को मिले, एक्जैक्टली याद नहीं है, छः या आठ क्वेश्चन केवल थे, और डीआई के दो सेट थे फ्रेंड्स, जिसमें छः छः क्वेश्चन थे, ठीक है। और एक पाई चार्ट पे था और एक पाई चार्ट बनाना था, उल्टा करना था, मतलब कि उसका एंगल वगैरह बताना था। <coughs> तो दो डीआई थे फ्रेंड्स। और पता है क्या, डेटा भी पूरा सफिशिएंट नहीं था, उसमें लिख दिया था कि नॉट अवेलेबल डेटा लिख दिया था, फिर नीचे कुछ देते थे, प्लस करने पे इतना, माइनस करने पे इतना होगा, मतलब डायरेक्ट डेटा भी नहीं दिया था। यानी कि ये क्लियर कर दिया कि आप SBI PO का एग्जाम देने आए हैं, ना कि IBPS PO या किसी क्लर्क का एग्जाम देने आए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ अपना लेवल दिखा दिया SBI ने, और यहाँ लेवल वाकई में थोड़ा सा अप हो गया, और 2019 से कोई कंपैरिजन नहीं है। और इतना ज़रूर कह सकते हैं फ्रेंड्स, इस बार 71 वगैरह कट ऑफ नहीं जाने वाला है, ठीक है। <coughs> तो इस बार कट ऑफ डाउन, अगर हम बात करें एवरेज अटेम्प्ट का या सेफ अटेम्प्ट का मैथ्स के लिए, तो फ्रेंड्स मैथ्स में आपका जो सेफ अटेम्प्ट होगा वो 18 टू 20 क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। और अगर मैं अपना बात करूँ तो फ्रेंड्स मैं 21 क्वेश्चंस करके आया हूँ मैथ्स में, ठीक है, इंग्लिश में 25, मैथ्स में 21, ठीक है फ्रेंड्स। अब ऐसे ही अगर हम रीजनिंग की बात करें फ्रेंड्स, तो रीजनिंग का लेवल तो पूछिए ना फ्रेंड्स, रीजनिंग तो मतलब मैथ्स से भी ऊपर था। मैथ्स तो थोड़ा एक्सेप्टेबल था कि हाँ जिसको थोड़ा सा कैलकुलेशन वगैरह आता है वो कर सकता है, <coughs> बट रीजनिंग जो है फ्रेंड्स उसका लेवल तो और अप हो गया। जैसे मैं बोला ना कि एग्जाम में ऐसा मिलता गया है, easy to moderate, moderate to tough, ऐसे होते गया है। तो रीजनिंग फ्रेंड्स कुछ हाई लेवल पे ही था। अब क्या था रीजनिंग ना, मेरा पहला क्वेश्चन ऐसा मिल गया, एक था आ, क्या नाम है, स्क्वायर बेस्ड सिटिंग अरेंजमेंट था तो वो बहुत ईजी था फ्रेंड्स। उसमें क्या हुआ कि उसमें दो प्रोजेक्शन का भी जरूरत नहीं पड़ा, एक ही प्रोजेक्शन से डायरेक्ट आंसर मिल गया, तो वो थोड़ा ईजी लगा फ्रेंड्स, वहाँ से कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट हो गया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ फ्रेंड्स, जो अदर क्वेश्चंस मिल रहे थे वो काफ़ी मतलब कि लेंदी थे, घुमावदार कह सकते हैं। और उसके बाद क्या था, एक अनसर्टेन सीटिंग था और जो मैंने स्किप कर दिया, उसमें से कुछ क्वेश्चन किया मतलब गेस करके कि हाँ सही हो सकता है, क्योंकि अरेंजमेंट बैठ नहीं रहा था वहाँ पे। <coughs> ठीक है, उसमें मैंने दो दो प्रोजेक्शन लिया था, फिर भी दोनों मेरा फेल हो जा रहा था। तो अनसर्टेन जो सीटिंग अरेंजमेंट था वो काफ़ी टफ था फ्रेंड्स। और उसके बाद दो पजल थे, और जो मंथ बेस्ड पजल था, एक बॉक्स बेस्ड पजल था, मतलब ये काफ़ी टफ थे फ्रेंड्स। इन्हें मैंने देखा तक नहीं, ये ऐसे पजल्स थे फ्रेंड्स। और जो मिसलेनियस क्वेश्चंस थे इनमें भी केवल सिलॉक्स ही करने लायक थे। मैंने तो इसका देखा भी नहीं क्वेश्चन कि था भी या नहीं था, मतलब किसका, और मैं बात कर रहा हूँ इनइक्वलिटी का, ये तो मुझे नहीं मिला, शायद मुझे ना मिला हो, मैं ढूंढ ना पाया हूँ, क्योंकि होता है ना डायरेक्ट स्किप करना पड़ता है, आदमी परेशान हो जाता है, तो हो सकता है मुझे मिला ही ना हो और एग्जाम में आया हो, ऐसा पॉसिबिलिटी है। और मैथ्स में क्या ईजिएस्ट साइड था, तो वो था friends quadratic equation. Quadratic equation डाल दिया था, वो थोड़ा सा <coughs> ईजी कर दिया था। लगभग छः क्वेश्चन क्वाड्रेटिक इक्वेशन के थे, तो इसलिए मैथ्स में थोड़ा स्कोर आप इंप्रूव कर सकते हैं। बट रीजनिंग में मिसलेनियस के भी क्वेश्चंस देखेंगे तो काफ़ी लेंदी टाइप के थे। पजल और सीटिंग अरेंजमेंट तो आप भूल जाइए, केवल एक सीटिंग अरेंजमेंट मुझे बहुत ईजी मिला, जो पहला मैं कर लिया एक ही प्रोजेक्शन पे, दूसरे का जरूरत नहीं पड़ा, मैं दूसरा लेके चल रहा था बट दूसरा ऑटोमेटिक कैंसिल हो गया, पहला ही मेरा आंसर आ गया। ठीक है, तो फ्रेंड्स मैं यही कहूँगा कि इस बार लेवल जो है काफ़ी अप हो गया है। और मेरा मेरे रीजनिंग अटेम्प्ट मैं बता दूं फ्रेंड्स, ट्वेंटी अटेम्प्ट रहा, जिसमें से मैंने एक दो गेस भी किया है, इसलिए किया है क्योंकि मुझे काफ़ी अटेम्प्ट्स अपने कम दिख रहे थे। तो मैं बोला ना जो वो अनसर्टेन पजल था वहाँ पे मुझे थोड़ा सा गेस मारना पड़ा कौन सा पॉसिबिलिटी है, कौन हो सकता है। ठीक है, मैं टोटल नंबर ऑफ नहीं बता <laughs> बताया कितने मेंबर्स बैठे हुए हैं, बट कौन कहाँ पे लोकेशन, वो मैंने एक दो क्वेश्चन दिया वहाँ पे आंसर, तो ऐसे हो सकते हैं। और थोड़ा ब्लड रिलेशन ईजी था, तो इसलिए थोड़ा सा रीजनिंग में कुछ पार्ट अच्छे थे। बात ये होता है फ्रेंड्स ना, अगर आप क्लर्क में थे, एग्जाम दे रहे हैं क्लर्क का, तो वहाँ पे क्या है, आपका केवल स्पीड मांगता है, केवल स्पीड। सारे क्वेश्चंस का लेवल बहुत डाउन रहता है, बस आपको सॉल्व करते जाना है, कैलकुलेट करते जाना है। लेकिन अगर आप पीओ की बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या होता है, स्पीड ज़्यादा मैटर नहीं करता है, यहाँ पे आपका आईक्यू लेवल मैटर करता है, यानी आप कितना जल्दी कैच कर सकते हैं कि कौन सा लॉजिक लग रहा है। ठीक है, यानी कि कैलकुलेशन के पीछे ज़्यादा नहीं भागना होता है, बस आपको क्वेश्चन पहचानना होता है, चाहे इंग्लिश हो, चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो। यहाँ कैलकुलेशन की डिमांड नहीं होती है पीओ लेवल पे, चाहे आप आईबीपीएस की बात करें चाहे एसबीआई की बात करें। और वैसे ही एसबीआई है बैंकिंग का सबसे हायर एग्जाम, आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पे वैसे ही था कि आपको केवल बस आपका माइंड चेक किया जा रहा है कि आप कितना जल्दी कैच कर सकते हैं कि कहाँ पे कौन सा लॉजिक है और क्या हो सकता है। यहाँ पे अगर आप लेंदी वे में जाएंगे तो फंस जाएंगे, अगर शॉर्ट ट्रिक आपको आइडिया है, आपने प्रैक्टिस किया बहुत ज़्यादा, तो आप कर सकते हैं। ठीक है, तो मेरा टोटल अटेम्प्ट्स हो जा रहा है फ्रेंड्स, इंग्लिश में 25, मैथ्स में 21, रीजनिंग में 20, यानी कि मेरा 66 अटेम्प्ट्स टोटल हो रहा है आउट ऑफ हंड्रेड्स। अब आप लोग परेशान होंगे फ्रेंड्स कि कितना सेफ अटेम्प्ट्स हो सकता है। तो सेफ अटेम्प्ट मैं बता दूं फ्रेंड्स, अगर आपने 55 भी किया है तो भी आपका सेफ अटेम्प्ट में माना जाएगा, क्योंकि एक्यूरेसी मैटर करता है। बहुत से लोगों ने 80 85 करके आया है, लेकिन जब एक्यूरेसी सही नहीं रहती है तो बाद में उनका मार्क्स काफ़ी डिक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। और मैं बात करूं 2018 का जो कट ऑफ था SBI PO का, वहाँ 56 केवल कट ऑफ गया था फ्रेंड्स, और पोस्ट लगभग नॉर्मली हमेशा 2000 रहते ही रहते, ठीक है। तो इस बार भी फ्रेंड्स कट ऑफ जो है बहुत हाई तो नहीं जाएगा और ना ही बहुत लो जाएगा। अभी बहुत सारे पेपर बचे हुए ग्यारह शिफ्ट के, तो अभी मैं कट ऑफ पर डिस्कशन नहीं करूँगा, लेकिन इस शिफ्ट के लिए मैं बता दूँ फ्रेंड्स, अगर आपने फिफ्टी भी अटैम्प्ट किया है तो ये आपका गुड अटेम्प्ट माना जाएगा, और अगर आपकी एक्यूरेसी 95% है तो आपका सेफ स्कोर माना जाएगा। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको मेंस का प्रिपरेशन करना है, क्योंकि मेंस में 20-25 दिन केवल बचे हुए हैं, आपको 10-15 दिन में रिजल्ट मिल जाएगा, फिर एडमिट कार्ड मिल जाएगा, आप परेशान हो जाएंगे। इसलिए आप केवल मेंस से फोकस करें, अटेम्प्ट्स के पीछे ना भागें कि एग्जाम कैसा हुआ कैसा नहीं हुआ, मैं प्री क्वालिफाई कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, इसके पीछे ना भागे। अगर आप मेंस का प्रिपरेशन करेंगे तो आपका प्रिपरेशन कहीं ना कहीं काम ही आएगा, तो इसलिए इसके पीछे ना पड़े रहें। अगर आप इसके पीछे पड़े रहेंगे, बाई चांस आप प्री क्वालिफाई कर लेते हैं, फिर मेंस आपका खराब हो जाएगा, आप रेस से बाहर हो जाएंगे। इसलिए आप केवल मेंस पे फोकस करें और अटेम्प्ट्स और कट ऑफ को पीछे छोड़ दें, इनका डिस्कशन बिल्कुल ना करें, इससे मन में निगेटिविटी बिल्कुल ना लाए। मैं यही कहूँगा कि अगर आपके 55 भी अटेम्प्ट हैं विद गुड एक्यूरेसी तो आपका पूरा चांस है फ्रेंड्स, ठीक है, क्योंकि इस बार पिछले बार की तरह हाई कट ऑफ नहीं जाने वाला है, क्योंकि पिछले बार की तरह इस बार पेपर नहीं रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।